आपके अपने चैनल जोगी सर की पाठशाला को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।
नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके YouTube channel Jogi sir की पाठशाला में। आज इस वीडियो में हम दसवीं कक्षा के गणित विषय के चैप्टर नंबर पाँच समांतर श्रेणियों की exercise 5.3 का क्वेश्चन नंबर पाँच सोल्व करने जा रहे हैं, जो कि बहुत आसान है। सभी प्रश्न आसान है। देखिए क्या कहता है, किसी एपी का प्रथम पद पाँच, अंतिम पद पैंतालीस और योग कितना है चार सौ। पदों की संख्या और सार्वंतर मतलब एन और डी निकालना है। देखिए ये क्वेश्चन हम थर्ड पार्ट में भी इसी टाइप का कर चुके हैं। माना पहला पद हमारे पास दिया हुआ है, प्रथम पद कितना है पाँच, प्रथम पद ए का मान हमें कितना दे दिया पाँच, और अंतिम पद एनवा पद मान लेते हैं हम, कितना दिया हुआ है अंतिम पद, तो इसको मैं ले लेता हूं ए एन, एनवा पद कितना दे दिया पैंतालीस, और योग दिया हुआ चार सौ, मतलब सारी संख्याओं का, तो इसका मतलब एस एन योग एस एन कितना दिया हुआ है चार सौ। अब पदों की संख्या एन का मान और सार्वंतर डी हमें ज्ञात करना है। देखिए एस एन का जो फार्मूला होता है वो हमारे पास होता है N by two A plus A N, A plus A N, या फिर two A plus N minus one into D भी होता है, बट यहाँ पे ए भी दिया हुआ है, ए एन भी दिया हुआ है, इसलिए हमने ये रख लिया। और एस एन का मान किसके बराबर दिया हुआ है चार सौ के, तो एन बटे दो, ए कितना है पाँच, ए एन कितना है पैंतालीस, बराबर कितना हो गया चार सौ। एन बटे दो, इनको जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा पचास हो गया, दो से काटिए पच्चीस, किसके बराबर चार सौ के। ये पच्चीस इधर जाके डिवाइड कर दीजिए, चार सौ बटे पच्चीस, पच्चीस एकम पच्चीस, पंद्रह छः, तो इसका मतलब कितने पद आ गए हमारे पास सोलह पद आ गए, पदों की संख्या सोलह हो गई। अब हमने क्या निकालना है सार्वंतर, हमें अंतिम पद दिया हुआ है मतलब एनवा पद, ए एन पैंतालीस दिया हुआ है। ए एन का फार्मूला क्या होता है A plus N minus one into D बराबर है फोर्टी फाइव। ए का मान पाँच हो गया, प्लस एन कितनी है मेरे पास सोलह, सोलह माइनस एक पंद्रह डी किसके बराबर पैंतालीस। ये पाँच हमारे पास इधर जाके माइनस हो जाएगा तो पंद्रह डी का मान घट के कितना हो गया चालीस, और डी का मान हो गया चालीस बटे पंद्रह, पाँच से काटेंगे तो आठ बटे तीन, तो हमारा सार्व अंतर कितना आ गया आठ बटे तीन, एन सोलह आ गया, सार्व अंतर आठ बटे तीन, तो है ना आसान? यस, बहुत ही आसान है। इस प्रकार इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में अगले प्रश्न के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।